दोस्तों, stock market में बहुत सारे stocks लिस्टेड होते हैं जो कि आपको मल्टीबैगर रिटर्न्स दे के जाते हैं over a period of time. हमें एज ए Retail निवेशक ये समझना होता है कि उनमें एंट्री कब करनी है और एग्जिट कब करना है, और अगर हम ऐसा कर लेते हैं तो हम stock market से एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न्स पा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Stock4Retail पर stock market से जुड़ी एक नई जानकारी के साथ। तो दोस्तों, हम यहाँ पर बात करने वाले हैं कंफर्ट फिनकैप लिमिटेड स्टॉक के बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हैं पाँच रुपये पैंतीस पैसे के आसपास ये ट्रेड कर रहा था एक साल पहले, ठीक है। अब एज ए Retail निवेशक हमें बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें समझनी होती हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स देखने होते हैं और ये भी देखना होता है कि कंपनी करती क्या है, उसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। इस वीडियो को आप पूरा देखते हैं तो आप एज ए Retail निवेशक ये समझ सकते हैं, ये सीख सकते हैं कि कौन सी वो इंपॉर्टेंट बातें होती हैं जो कि हम देखते हैं किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले, और साथ ही साथ डिसाइड कैसे करते हैं कि किसी कंपनी में हमें swing trade लेना है या long term के लिए इन्वेस्टमेंट करना है, ठीक है। तो पिछले एक साल में आप देख सकते हैं इस स्टॉक ने ऑलरेडी तेरह सौ अड़तीस परसेंट के आसपास रिटर्न्स दे दिया है। स्मॉल कैप की कंपनी है, तिरासी करोड़ रुपए के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन है और फाइनेंस सेक्टर की ये कंपनी, इसके बारे में आगे डिटेल में बात करेंगे। अब यहाँ पे आप ध्यान दीजिए तो पिछले एक साल में तो तेरह सौ अड़तीस परसेंट का रिटर्न दिया है, पिछले एक महीने में तीस परसेंट का रिटर्न, पिछले पाँच महीने में चार सौ सत्ताईस परसेंट का रिटर्न, और ऑल टाइम चार्ट अगर हम देखें ध्यान से तो आप देख सकते हैं कि ऑल टाइम चार्ट पे आपको अस्सी परसेंट का यहाँ पे नेगेटिव रिटर्न्स दिख रहा है, यानी कि दो हज़ार तेरह के बाद से इस स्टॉक में गिरावट आई थी, फिर एक लंबे समय तक यहाँ पे कंसोलिडेशन जोन था और पिछले साल की मार्केट क्रैश के बाद इस स्टॉक ने एक अच्छा खासा रिटर्न्स दिया है, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं कि कंपनी की करंट वैल्यूएशन क्या है। स्मॉल कैप की कंपनी ये तो हमने देख लिया, साथ ही साथ यहाँ पे प्राइस टू अर्निंग रेशियो बीस का है, तो प्राइस टू अर्निंग रेशियो अगर दस से कम रहता है तो बहुत अच्छी बात रहती है इन्वेस्टमेंट के लिए, वो अंडर वैल्यूड स्टॉक माना जाता है। करंटली यहाँ पे देखा जाए तो सेक्टर का प्राइस टू अर्निंग रेशियो उनतीस के आसपास है, इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो अभी भी सेक्टर के प्राइस टू अर्निंग रेशियो से कम है, तो थोड़े बहुत प्राइस में अभी भी गुंजाइश है अपवर्ड मूवमेंट की, ठीक है। चलिए अब इवेंट्स देख लेते हैं यहाँ पे। तो इवेंट्स में आप देखिए जनरली हम कैसी कंपनियों में इन्वेस्टमेंट करते हैं जो कि कंसिस्टेंटली डिविडेंड पे आउट करती है। अब देखिए twenty fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, eighteen के बाद से इन्होंने दो तीन साल के लिए यहाँ पे डिविडेंड मिस आउट कर दिया है। तो इस ट्वेंटी ट्वेंटी वन में हो सकता है कि आपको ये कंपनी डिविडेंड दे सकती है। जनरली अगर चार पाँच साल के लिए कंटिन्यूसली कोई कंपनी मिस कर रही डिविडेंड तो हम उसमें इन्वेस्टमेंट नहीं करते हैं, ठीक है। चलिए ये तो long term वाला व्यू है, जब हमें swing trade लेना होता है तो उसके बारे में हम आगे डिटेल में बात करेंगे। अब यहाँ पे देख लेते हैं important factor share holding pattern क्या है इस कंपनी का। तो आप देखिए प्रमोटर के पास यहाँ पे चौवन परसेंट के आसपास share होल्डिंग है, म्यूचुअल फंड कोई भी नहीं है, डी I H कोई भी नहीं है, एफ I H केवल दो परसेंट के आसपास है और बाकी बचे यहाँ पे चौवालीस परसेंट के आसपास पब्लिक इन्वेस्टमेंट देखने को मिल रही है। तो जनरली अगर आप हमारी वीडियोस फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा कि हम ऐसे stocks long term के लिए रखते हैं जिनमें कि दस पंद्रह परसेंट से ज़्यादा इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग होती है। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग आपको उतनी अच्छी देखने को नहीं मिल रही जितना कि हम एक्सपेक्ट करते हैं। ठीक, चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स क्या कहते हैं। तो आप देख सकते हैं कि कंपनी के फाइनेंशियल्स के हिसाब से 2018 में जो रेवेन्यू था टोटल केवल साढ़े सात करोड़ का था। 2021 में यहाँ पे 11 करोड़ का रेवेन्यू देखने को मिल रहा है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स साढ़े तीन करोड़ रुपए के आसपास था 2018 में, और यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ हो रही है। 2021 में हमें छः करोड़ रुपए के आसपास प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखने को मिल रहा है। ठीक है, अब अगर हम कैश फ्लो की बात करें, यहाँ पे फ्री कैश फ्लो देखें तो आप देखिए फ्री कैश फ्लो आपको नेगेटिव देखने को मिल रहा है 2021 में। 2020 में यहाँ पे पॉजिटिव इक्यावन लाख का फ्री कैश फ्लो देखने को मिल रहा था 2019 में तो, तो टॉपसी टर्वी आपको यहाँ पे कैश फ्लो देखने को मिल रहा है। तो कंपनी कहीं ना कहीं से एक तरह से देखा जाए तो अभी भी स्टेबलाइज होने की कोशिश कर रही है in terms of overall cash flow. ठीक है, तो कंपनी पिछले दो साल से डिविडेंड पे आउट नहीं कर रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे साढ़े तीन परसेंट के आसपास है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड साढ़े छः परसेंट के आसपास है, और overall outstanding number of shares यहाँ पे देखें तो एक करोड़ नौ लाख के आसपास यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स है। ठीक, अब हमने ध्यान दिया यहाँ पे जो करंट प्राइस है, चलिए करंट प्राइस देख लेते हैं आज की प्राइस क्या है। तो ये पचहत्तर रुपये के आसपास यहाँ पे आज का प्राइस चल रहा है कंफर्ट फिनकैप लिमिटेड का। आप देख सकते हैं पचहत्तर रुपये के आसपास का प्राइस, राइट, और एक करोड़ के आसपास नंबर ऑफ शेयर्स हैं। तो ओवरऑल जैसा कि हमने देखा पचहत्तर अस्सी करोड़ रुपए के आसपास मार्केट कैपिटलाइजेशन है। तो जो टोटल नंबर ऑफ शेयर्स हैं बहुत ही कम है ओवरऑल। तो यहाँ पे हो सकता है कि आपने बल्क में अगर बाई कर लिया इस share को तो आगे आने वाले समय में लिक्विडिटी की इशू भी हो सकती है आपके पास। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे बिजनेस देख लेते हैं कंफर्ट फिनकैप का। तो आप देख सकते हैं कि लोन अगेंस्ट सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं, पर्सनल लोन प्रोवाइड करते हैं, loan against property, mortgage loan, business loan, home improvement loan, promoter funding भी ये देते हैं। तो इनका ओवरऑल डाइवर्सिफाइड फाइनेंशियल सेक्टर में बिजनेस है। और देखा जाए तो फाइनेंशियल जो एन बी एफ सीज वगैरह हैं उनमें काफ़ी ग्रोथ हमें देखने को मिल रही है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे हम देख लेते हैं इसका टेक्निकल चार्ट क्या कहता है। तो आप अगर हमारी वीडियोस फॉलो करते हैं, टेक्निकल एनालिसिस वाली वीडियो आपने देख रखी होंगी, तो आपको पता होगा कि लॉन्ग टर्म के लिए अगर हमें कोई share बाई करना होता है तो हम जनरली एक मंथ का कैंडल स्टिक चार्ट देखते हैं। अगर हमें swing trade लेना होता है किसी स्टॉक में तो हम एक दिन का चार्ट देखते हैं। अब यहाँ पे देखिए एक दिन के चार्ट पे हमेशा 50 डेज और 100 डेज का मूविंग एवरेज जो है उसके पास कैंडल्स होती है तो हम बाई करते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे जून जुलाई के महीने में एक अच्छी खासी बाइंग अपॉर्चुनिटी थी। तो ये जो प्राइस था 20-25 रुपए के आसपास वाला प्राइस, इवन 30 रुपए तक का प्राइस, एक अच्छा बाइंग प्राइस था। करंटली देखा जाए तो ये 50 डेज और 100 डेज मूविंग एवरेज से दूर है। तो लॉन्ग टर्म के लिए हम देखेंगे एक महीने का चार्ट, लेकिन शॉर्ट टर्म में swing trade से फिलहाल के लिए इस स्टॉक से बचना चाहिए। तो चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पे एक मंथ का कैंडल स्टिक चार्ट क्या कह रहा है। तो आप देखिए एक मंथ के कैंडल स्टिक चार्ट पे आपको ओवरऑल जो हमने देखा था long term chart pattern, वहाँ पे गिरावट देखने को मिलती और उसके बाद से आरएसआई यहाँ पे ओवरबॉट की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे long term में भी बाई करना रिस्की हो सकता है। देखिए ओवरऑल मार्केट जो है हमारा यहाँ पे ओवर वैल्यूड जोन में है, तो ऑलमोस्ट सारे stocks ओवर वैल्यूड हैं, ओवर बॉट जोन में ही आपको देखने को मिलेंगे। कुछ stocks ऐसे होते हैं, कुछ फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग stocks ऐसे होते हैं जो कि हमेशा ही ओवर वैल्यूड की कैटेगरी में रहते हैं। तो हमें एज अ Retail निवेशक ये पहचानना होता है और फिर डिसाइड करना होता है कि हमें उसमें बाई करना है या नहीं। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल इतना ही दोस्तों। I think उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, उसमें दी गई जानकारी आपके काम की होगी। यहाँ पर किसी तरह का बाइंग रिकमेंडेशन नहीं होता है हमारी वीडियोस में कि आप ब्लाइंडली कंफर्ट फिन के आपको बाई करिए। हम आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं ताकि आप सीख सकें और एक प्रॉफिटेबल इन्वेस्टर बन सकें stock market में।